अंतर्राष्ट्रीय ग्रैपलिंग में देश और विदेश का नाम रोशन करने वाली महिला खिलाड़ी आजकल सरकारों से काफी नाराज दिखाई दे रही हैं। महिला खिलाड़ियों का आरोप है कि जो सरकार महिलाओं के सहारे अपनी नैया पार करने में जुटी है, उसी सरकार में मेडल प्राप्त करने वाली महिला खिलाड़ियों की कोई नहीं सुन रहा है। साथ ही उनका कहना है कि भाजपा सरकार में खिलाड़ियों की अनदेखी की जा रही है। दूसरी ओर खिलाड़ियों को आश्वासन दिया गया है कि अगर सरकार कुछ नहीं करेगी तो इन खिलाड़ियों के मनोबल को बढ़ाने के लिए एनजीओ का गठन किया जाएगा। खिलाड़ियों ने बीजेपी पर वादा खिलाफी का भी आरोप लगाया है। महिला खिलाड़ियों ने नाराजगी जताई है, कहा है कि जो सरकार महिलाओं के सहारे अपने नैया पार कर रही है, उसी सरकार में मेडल हासिल करने वाली महिला खिलाड़ियों की नहीं सुनी जा रही है। साथ ही उन्होंने बीजेपी सरकार में खिलाड़ियों की अनदेखी का भी आरोप लगाया है। तो दूसरी ओर देखा जाए, खिलाड़ियों को आश्वासन दिया गया है कि अगर सरकार कुछ नहीं करेगी तो खिलाड़ियों के मनोबल को बढ़ाने के लिए एनजीओ का गठन भी किया जाएगा। ज्वाली में इस तरह महिला खिलाड़ियों ने अपना गुस्सा सरकार के प्रति जताया है और आरोप लगाया कि सरकार ने मेडल जीतने के बाद भी क्षेत्र में उनके लिए कुछ नहीं किया है। तो वहीं दूसरी ओर कहा जा रहा है कि अगर सरकार कुछ नहीं करती है तो महिला खिलाड़ियों के लिए एनजीओ का गठन भी किया जाएगा। ज्वाली में महिला खिलाड़ी इस तरह अपनी नाराजगी को व्यक्त करती हुई नजर आई।